नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएँगे मूंगफली से बहुत ही टेस्टी मिठाई। बहुत ही इजी है इसे बनाना। बनाने में बहुत ही कम सामग्री लगती है। इसे मैंने सिर्फ चीनी और मूंगफली से बनाया है। आपको रेसिपी पसंद आए तो आप रेसिपी को लाइक कर सकते हैं और कमेंट में बता सकते हैं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मैंने यहाँ पे पैन ले लिया है और इसमें डालेंगे हम एक कप मूंगफली। तो हमने यहाँ पे आधे कप डाली है, तो एक बार करके हम दो बार आधे आधे कप डालेंगे और पूरी मिलाकर ये एक कप हो गई है। अब हम इसे धीमी आंच में लगातार चलाते हुए भून लेंगे। अगर आपके पास भुनी हुई मूंगफली है तो आप उसको भी यूज में ला सकते हैं, आपको मूंगफली की भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चेंज हो गया है। मूंगफली को हम एक बार चेक भी कर लेंगे कि हमारी भुंज गई है कि नहीं। तो एक दाना हम मूंगफली का इस तरह से मसल कर देखेंगे, अगर इसका छिलका उतर रहा है तो मूंगफली हमारी भुंज गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। और मूंगफली ठंडी हो गई थी तो हमने इसे हाथों से इस तरह से मसल मसल के इसका लाल वाला छिलका हटा दिया है और ये बिल्कुल से साफ़ कर लिया है। अब हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे मूंगफली को पीसने के लिए और मूंगफली को बारीक पीस लेंगे। पीसते समय अगर ये मूंगफली आपकी गीली हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं। अब मैंने यहाँ पे थोड़े से काजू लिए हैं, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। 20 से 25 ये काजू हैं, आप चाहें तो इन्हें डालें। एक अच्छे टेस्ट के लिए मैंने इसे डाला है, और या फिर आप मूंगफली से भी इसे बना सकते हैं। और देखें इस तरह से ये गीला गीला पेस्ट दिखने लगा है। गीला हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, पर इसे अच्छे से हमें महीन कर लेना है। और अब हम इसे साइड रख देंगे और फिर से यहाँ पर पैन ले लेंगे और पैन में हम आधे कप चीनी डालेंगे। आधे कप हमने चीनी डाली है तो एक चौथाई कप हम इसमें पानी डालेंगे। अब हम इसे धीमी आंच में इस तरह चलाते हुए चीनी को पिघला लेंगे। हमने पानी कम डाला है तो बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा चाशनी में पकने में, और धीमी आंच में ही हम चाशनी को बना लेंगे और इसे चला लेंगे। और देखिए चाशनी काफ़ी गाढ़ी दिख रही है तो उंगली की सहायता से हम इसे चेक कर लेंगे। पहले हम एक कटोरी में इसे निकाल लेंगे और इसका इस तरह से तार बनना चाहिए। बहुत ज़्यादा चिपचिपी हमें चाशनी नहीं करनी है, इस तरह से इसका तार हल्का सा बनना चाहिए। बस हमें इसी तरह की चाशनी चाहिए है मिठाई को बनाने के लिए। और जो मूंगफली हमने पीस के रखी है अब हम उसे मिलाएंगे।
इसे मिलाने के बाद हम दो मिनट्स के लिए अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे चाशनी में। और देखिए मूंगफली को हमने अच्छे से भून लिया था तो इसका कलर चेंज हो गया है, बिल्कुल मावा जैसी दिख रही है। और अब हम इसे चलाते हुए धीमी आंच में थिक कर लेंगे। रेसिपी पसंद आए तो आप हमारी रेसिपी को लाइक ज़रूर करें। चार से पाँच मिनट लगेंगे इसे थिक होने में और धीमी आंच में हम इस तरह से चलाते हुए इसे थिक कर लेंगे। आंच को बिल्कुल धीमा ही रखना है क्योंकि ये नीचे से जल जाएगी और इसी तरह हम चलाते रहेंगे। और देखें ये काफ़ी थिक हो गई है, इस तरह से कंबाइन कर रहे हैं तो ये कंबाइंड भी हो रही है। बहुत ज़्यादा अब हम इसे नहीं पकाएंगे, बस हमें इतना ही इसे पकाना है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। अब दो मिनट के लिए हम इसे इस तरह से चला लेंगे ताकि ये थोड़ा सा और थिक हो जाए और मिठाई बनाने में हमें आसानी हो। तो इसी तरह हम इसे चलाते रहेंगे। कभी-कभी क्या होता है कि कभी तेज़ चाशनी हम लोग कर लेते हैं पकाने में, अगर ज़्यादा तेज़ आपकी चाशनी हो जाती है तो जैसे ही आप मूंगफली डालेंगे वैसे ही ये थिक हो जाएगी। तो आप तुरंत गैस को बंद कर दें उस समय। और देखिए बहुत ही बढ़िया इसका डो बन गया है, एकदम चिकना डो बना है मावा के जैसे। इसी तरह का डो हमें इसे बनाना है मिठाई को बनाने के लिए। अब इसे साइड रखेंगे और रेसिपी बनाना शुरू कर देंगे। तो इसकी अब हम एक लोई ले लेंगे और हाथों से इस तरह से मसल लेंगे। मसल मसल कर हम इसे थोड़ा सा चिकना करेंगे। चिकना करके हम इसे हल्का सा इस तरह से दबा देंगे तो ये पेड़े के जैसे दिखने लगेगा। आप इस मिठाई को कोई भी शेप का बना सकते हैं, जैसा आपको पसंद है, या फिर लड्डू बना सकते हैं या फिर बर्फ़ी भी जमा सकते हैं। और सारी मिठाई हम इस तरह से बना लेंगे। ये बहुत ही इजी मिठाई है। और अब हम इस तरह से सारी मिठाई बनाकर तैयार कर लेंगे और इन्हें ठंडा करेंगे।